इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से लिए गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। COPD वायुमार की सूजन के कारण होता है जो फेफ़डों में हवा को अंदर और बाहर ले जाता है। टियो में ट्रांसकैपसिन वायुमार की मानस्पेशियों को आराम देता है और इसे चोड़ा करता है। इससे आपको सांस लेने में आसानी होती है और आपके सीने में जकरन, सांस लेने में तकलीफ, घरगराहट और खांसी जैसे लक्षनों से राहत मिलती है। धूंग पांच से बचें और प्रदूशन, धूल और धूएक के संपर्क में आने से बचें। इसके साथ ही हर दिन थोड़ा व्यायाम आपको मजबूत रहने में मदद कर सकता है। अपने डॉक्टर से बात करें कि आपके लिए कितना व्यायाम अच्छा है। ट्रेंग कैप्स को निगलना नहीं चाहिए। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जाच करें। कैप्सूल को ट्रांसहेलर के बेस पर रखें, माउथपीस में नहीं। माउथपीस को पूरी तरह से तब तक घुमाएं जब तक कि आपको एक फ्लिक सुनाई न दे और माउथपीस से गहरी सांस लें। अपनी सांस को 10 सेकंड तक रोके रखें। अगर ट्रांसहेला में कुछ पाउडर रह जाए तो इस प्रक्रिया को दोहराएं। टियो में ट्रांसकाप्स दो दवाओं का एक मिश्रन है फॉर्मोटे रोल और टियोट्रोपियम। फॉर्मोटे रोल एक ब्रॉंकोडाइलेटर है जबकि टियोट्रोपियम एक एंटी क्लिनजिक है। वे वायुमार्ग में मांसपेशियों को आराम देकर काम करते हैं और वायुमार्ग को चौड़ा करते हैं। साथ में वे सांस लेना आसान बनाते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाई करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन अन अल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।